Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अभी तक study with Dev YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन बटन जरूर ऑन कर लीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएससी नर्सिंग के बारे में, जिसका काउंसलिंग नीट के द्वारा होनी चाहिए। पहली बार नर्सिंग सीटें भी नीट काउंसलिंग से आवंटित होगी। ये कोटा की न्यूज़ है, देख सकते हो आप, कोटा के दैनिक भास्कर की न्यूज़ में लेकर आया हूँ, जो चौदह जनवरी को आ गई थी। कल ही के दिन ये न्यूज़ आई हुई थी, लेकिन मैंने कल इसका ऊपर वीडियो नहीं बनाया था। लेकिन मेरे पास कई स्टूडेंट्स के कमेंट एंड मैसेज आया, उन्होंने बोला कि सर इसके बारे में बताओ, तो इसके बारे में आपको बता रहा हूँ कि पहली बार नर्सिंग सीटें भी नीट काउंसलिंग से, मतलब नर्सिंग की सीटें भी नीट काउंसलिंग से आवंटित होगी। क्या आरएचएस में नीट लागू होगा? सबसे बड़ा सवाल यही रहेगा कि क्या आरएचएस के लिए भी नीट का नीट जरूरी है या नहीं, नीट का एग्जाम जरूरी था या नहीं था, सबसे बड़ा सवाल ये बनता है। इसमें एक चीज़ और लिखी हुई है कि एम्स में भी, एम्स की सीटें भी नीट के आधार पर भरी जाएगी, ऐसा भी इसमें लिखा हुआ है। क्या ये भी बात सत्य है? दोनों बारे में मैं पूरी बात करूंगा आपसे, पूरा आपको शेड्यूल बताऊंगा, पूरी क्या जानकारी रहने वाली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कोटा की दैनिक भास्कर की ये न्यूज़ है जो मैंने कल की कटिंग थी, मैंने वैसे कटिंग इसकी कल ही ले ली थी, मेरे पास कल ही पड़ी थी, लेकिन मैंने सोचा कि स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि आप हर चीज़ पे वीडियो बना देते हो, बट फिर भी अब जब डिमांड आई तो मुझे इस पर वीडियो बनाना पड़ा। आज के इस वीडियो में हम बता रहे हैं कि चौदह चौबीस जनवरी को चॉइस लॉकिंग स्टूडेंट्स को तीस जनवरी से चार फरवरी के बीच में आवंटित कॉलेजों में करनी होगी रिपोर्टिंग, यानी कि इसमें रिपोर्टिंग वगैरह की सब कुछ दे रखी है। ये जो नीट की काउंसलिंग स्टार्ट हुई है, ये कब से स्टार्ट हो रही है? ये आपकी उन्नीस तारीख से स्टार्ट हो रही है। कब से? उन्नीस जनवरी से स्टार्ट होगी और चौबीस जनवरी तक आप इसकी नीट की ऑनलाइन काउंसलिंग करवा पाओगे। नीट की काउंसलिंग में क्या होगा? नीट यूजी काउंसलिंग का शेड्यूल जारी, यानी कि नीट यूजी काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो जारी हो चुका है। रजिस्ट्रेशन उन्नीस से उन्नीस से होगा और उनतीस को सीट अलॉटमेंट लेटर, यानी कि फर्स्ट सीट जो फर्स्ट रिजल्ट आएगा फर्स्ट राउंड का वो कब आ जाएगा? उनतीस को आ जाएगा। पहली बार नर्सिंग सीटों पर सीट भी नीट काउंसलिंग से आवंटित होगी, यानी कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब नर्सिंग की सीटें भी किससे भरी जा रही है? नीट से भरी जा रही है। आप सभी को पता है बीएचयू के लिए भी नोटिफिकेशन ऑलरेडी रिलीज हो चुका था कि BHU BSc nursing entrance exam इस बार नहीं होगा, उसकी जगह नीट का एग्जाम आपको देना था। ये बात मैं आपको मार्च में बता चुका था, जो मार्च दो हज़ार इक्कीस में बात मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे चुका था, बात बता चुका था, ये आपको पता है। अब इस नोटिफिकेशन में क्या, इस न्यूज़पेपर की कटिंग में क्या लिखा हुआ है, सारी जानकारी आपको मिलेगी, तो जरूर देखना कि मेडिकल काउंसलिंग कमेटी, यानी कि मेडिकल काउंसलिंग कमेटी जो एमसीसी है, ने नीट काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। प्रथम राउंड का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस उन्नीस से 24 जनवरी तक चलेगा। 24 जनवरी को 24 लॉकिंग होगी और 27-28 जनवरी को सीट अलॉटमेंट प्रोसेस होने वाला है। कब? 27-28 जनवरी को क्या होगा? सीट अलॉटमेंट प्रोसेस होगा एवं चयनित स्टूडेंट को उनतीस जनवरी को सीट अलॉटमेंट लेटर जारी रहेगा, यानी कि 27-28 को क्या प्रोसेस रहेगा और जो अलॉटमेंट लेटर जारी होगा वो कब होगा? उनतीस को कर दिया जाएगा। करियर काउंसलिंग एक्सपर्ट प्रीजात मिश्रा ने पारिजात मिश्रा ने बताया कि पूरी प्रोसेस एमसीसी की वेबसाइट पर ऑनलाइन होने वाली है। यानी कि जो भी आपकी बीएससी नर्सिंग का हुआ, चाहे कोई सी भी काउंसलिंग हुई, सबकी जो प्रोसेस होगी कहाँ पे होगी, एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर होने वाली है। चलिए आगे हम बात करते हैं। स्टूडेंट को 30 जनवरी से 4 फरवरी के बीच आवंटित कॉलेज में क्या करनी होगी, रिपोर्टिंग करनी होगी। इसके अलावा एजुकेशन एक्सपर्ट देव शर्मा ने बताया कि पहली बार नीट यूजी की काउंसलिंग चार राउंड में होगी। कितने राउंड में? चार राउंड में होगी। दूसरे राउंड के बाद खाली और non joined MBBS MBBS and BDS seat सीटों सीट राज्यों को स्थानांतरित कर दी जाएगी। किसको? राज्यों को स्थानांतरित कर दी जाएगी। वहीं वर्ष 2021 में ऐसा पहली बार होगा जिसमें होगा JIPMER Pondicherry JIPMER Pondicherry institute of medical sciences BHU की बीएससी नर्सिंग सीटों का आवंटन आवंटन नीट यूजी की मेरिट के आधार पर किया जाएगा। यानी कि जिपमेर में जो आपका जिपमेर है, जिपमेर में होने वाला जो एंट्रेंस एग्जाम है, मतलब जिपमेर, जिपमेर की फुल फॉर्म क्या होती है, JIPMER Pondicherry and institute of medical sciences. और बीएचयू में जो बीएससी नर्सिंग है, बीएचयू बीएससी नर्सिंग और जिपमेर बीएससी नर्सिंग, इनका भी जो सीट अलॉटमेंट होगा बीएससी नर्सिंग का, वो किसके थ्रू होने वाला है, नीट के थ्रू होने वाला है। देख सकते हो। वहीं ऐसा पहली बार होगा, किससे बार, पहली बार होगा जिसमें जिपमेर और बीएचयू बीएससी नर्सिंग में जो सीटों का आवंटन है वो नीट यूजी के मेरिट के आधार पर किया जाएगा। ये आप सभी को पहले ही पता था और अब इसके काउंसलिंग के टाइम आ गई। तो अब अगर आपने नीट का एग्जाम दिया था तो आप सब में से अगर कोई चैनल से जुड़ा हो और बीएचयू के लिए उसने एलिजिबल है तो प्लीज़ एक बार आप अप्लाई करिएगा, नीट के काउंसलिंग करवाएगा ताकि आपको बीएचयू सीट मिल जाए। सभी काउंसलिंग करवाना जरूर अगर नीट का एग्जाम आपने दिया है तो, ठीक है। वो डिपेंड करता है आपको कैसे कितने मार्क्स से बात करेंगे, मार्क्स के ऊपर भी अलग वीडियो लाएंगे जल्द ही, लेकिन पहली बात ये आपको ध्यान रखनी है। पहली बार नीट यूजी के चार राउंड में होंगे, दूसरा राउंड नौ फरवरी से होगा, वो तो बात की बात है। लेकिन इसके अलावा कुछ अपने लिए जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या दे रखी है इसमें, इसमें एक चीज़ और दे रखी है, मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने अभी तक इंफॉर्मेशन ब्राउजर तथा फ्रिक्वेंटली ऑक्सर्ड ऑक्सर्ड क्वेश्चंस जारी नहीं किए। यानी कि अभी तक कोई भी उन्होंने इंफॉर्मेशन ब्राउज़र है या फिर क्वेश्चंस होते हैं जो आपके एफ एफ ए क्यू, आपने कहीं देखा होगा एफ ए क्यू लिखा होता है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस किस प्रकार के, किस तरीके के क्वेश्चन पूछे, वो अभी तक जारी नहीं किए किसने, एमसीसी ने। तो पूरी न्यूज़ क्या है पढ़ते हैं कि इस राउंड में, इस राउंड का इस vacancy vacancy stray vacancy seat round का सीट अलॉटमेंट 22 मार्च को होगा। स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए स्ट्रे रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग की प्रक्रिया नहीं अपनाई जाएगी। इस राउंड के तहत सीट अलॉटमेंट के लिए मॉपअप राउंड में भरी गई चॉइस फिलिंग का ही उपयोग किया जाएगा। किसके, जो मॉपअप राउंड होगा आपका, मॉपअप राउंड में जो चॉइस फिलिंग भरी जाएगी उसी का यूज किया जाएगा। स्ट्रे स्ट्रे वैकेंसी राउंड क्या होता है, स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है जो लास्ट का राउंड बच जाता है जिसमें सीटें बच जाती है, वो राउंड की बात की जा रही है यहाँ पर, ठीक है। आवंटित किए गए मेडिकल संस्थान को रिपोर्ट करने के लिए तेईस से छब्बीस मार्च तक का समय आपको दिया जाएगा। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने अभी तक इंफॉर्मेशन ब्राउजर और फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन जारी नहीं किए। शीघ्र ही AIIMS New Delhi, AIIMS New Delhi, JIPMER Puducherry भी BSC NURSING सीटों के सीटों के आवंटन के लिए इंफॉर्मेशन ब्राउजर जारी करेगा। तो एम्स के लिए ऐसा कोई भी रूल नहीं था, एम्स के लिए ऐसा भी कोई रूल नहीं था। एम्स का जो एंट्रेंस एग्जाम था वो अलग से हो चुका है, तो ऐसा कोई नहीं है कि एम्स के लिए एंट्रेंस एग्जाम का कोई मतलब नहीं। एम्स के लिए अलग से एंट्रेंस एग्जाम हो गया, नीट इसका इस पाल कोई नाता नहीं है। एम्स में हो सकता है एम्स की जगह यहाँ ओनली न्यू दिल्ली, दिल्ली के जितने डी यूनिवर्सिटी के अंदर जो भी BSC NURSING कॉलेज आते हैं उन सभी के लिए ये लागू होगा, लेकिन एम्स के लिए लागू नहीं हो रहा है, ठीक है। इसके साथ साथ जिपमेर के लिए लागू हो रहा है BSC NURSING, जिपमेर पुडुचेरी भी BSC NURSING सीटों के लिए आवेदन, आवेदन के लिए आवंटन के लिए अपने इन्फॉर्मेशन ब्राउजर जारी करेगी। यानी कि एम्स के लिए, एम्स दिल्ली के लिए नहीं होगा, एम्स के लिए अलग से एंट्रेंस एग्जाम ऑलरेडी हो चुका है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। और जिपमेर का और बीएचओ का अलग से फुल ब्राउजर जल्दी जारी होगा, जैसे जारी होगा सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन हमारे इसी चैनल के माध्यम से मिलने वाली है। RHS BSc nursing entrance exam की डेट भी जल्दी अनाउंस हो चुकी है। डेट तो 23 जनवरी को आपका एग्जाम होने वाला है। एडमिट कार्ड 18 तक आपके रिलीज कर दिए जाएंगे। कब तक? 18 या 19 जनवरी तक आपके एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे। तो सभी कैंडिडेट्स ध्यान दें, जरूर अपनी पढ़ाई पर फोकस करिएगा, फालतू का फॉर्म में ना आए कि एग्जाम पोस्टपोन होगा। एग्जाम आपका कोई पोस्टपोन नहीं होने वाला है, ध्यान रखना, एग्जाम आपका पोस्टपोन नहीं होगा। अच्छे से आप पढ़ाई करिए, मैक्सिमम चांसेस है कि आपका एग्जाम होने वाला है, एग्जाम कंडक्ट होगा, कंडक्ट होगा, ठीक है। ये बात का आप अवश्य ध्यान रखें। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा लाइक करना, शेयर जरूर करना, अपने सारे फ्रेंड्स जरूर शेयर करना। धन्यवाद, टेक केयर।